जय श्री राधे कृष्णा, कैसे हैं आप सब? मैं सावित्री मावड़ी आप सबका स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel Mahori Ke Vlogs में। आज मैं बना रही हूँ केक, वो भी बहुत सिंपल से सिंपल तरीके से, और कढ़ाई में मैं केक बनाऊँगी और बहुत कम सामग्री से। तो किस तरह मैं केक बना रही हूँ, चलिए चलते हैं किचन में। तो केक बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कटोरी मैदा ले रखा है और इसमें मैं करीब चार चम्मच पिसी हुई चीनी डालूंगी। ये चार चम्मच के बराबर है, तो ये चीनी भी मैं ऐड कर दूंगी। जो मैंने मैदा ले रखा है वो मैंने इसी कटोरी से डेढ़ कटोरी ले रखा है। तो ये नाप मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि जिस बर्तन से भी आप मैदा लेंगे उसी से नाप के आपने हर चीज़ को इसमें लेना है। तो डेढ़ कटोरी मैंने मैदा लिया था और इससे मैं चार चम्मच के करीब मैंने चीनी का पाउडर बना लिया था, वो चीनी पाउडर लिया है। और इसमें इसी कटोरी से मैंने एक कटोरी से, मैंने कि आधे कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने ये दही ले रखा है। तो ये दही मैंने, ये बाज़ार की दही है और इसमें घर में जमी हुई दही भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये इस दही को भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और मैंने लिया है यहाँ पे कंडेंस मिल्क, ये मैंने घर पे ही बनाया था। तो ये मैंने इस कटोरी से, आधी कटोरी से थोड़ा सा ये ज़्यादा है, इस कंडेंस मिल्क को भी मैं इसमें ऐड करूँगी। तो मैंने चीनी कम ली थी क्योंकि ये जो कंडेंस मिल्क मैंने बना रखा है इसमें चीनी की मात्रा है, तो मैंने इसलिए चीनी कम ले रखी है। अगर आप लोगों को मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप अपने हिसाब से चीनी उस तरह ऐड कर सकते हैं। और वैसे भी मेरे हमारे इसमें भी मैंने भी इसमें चीनी ज़्यादा ही ऐड कर दिया क्योंकि पीसी हुई चीनी भी डाल रखी है और ये कंडेंस मिल्क जो है इसमें भी चीनी है। तो फिर इसको इस तरह मिला देंगे। और मैंने एक कटोरी यहाँ पे, जो कटोरी से मैंने मैदा लिया था उस कटोरी से आधा कटोरी से थोड़ा सा कम मैंने यहाँ पे घी ले रखा है। और इसमें रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं और बटर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर बटर और घी आप अगर लेते हैं तो उसको आप मेल्ट कर दें, यानी कि उसको पिघला के तब यूज़ करें। अब मैं इन सब चीज़ों को मिला देती हूँ और अच्छे से मिला के देखती हूँ कि ये जो बैटर बन रहा है वो किस तरह बन रहा है। इसको ऐसे मिला देंगे अच्छे से। और अगर कंडेंस मिल्क आप ना भी मिलाएं, आपके पास नहीं है तो आप चीनी की मात्रा ज़्यादा कर दें। ज़रूरी नहीं है कि कंडेंस मिल्क डालना इसमें ज़रूरी नहीं है, ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इस तरह इसे मिला लें अच्छे से। तो इसमें दूध मैंने बाद में इसलिए डाली हूँ क्योंकि मैंने दही डाली थी, कंडेंस मिल्क डाला था। अगर साथ में मैं दूध डालती तो अब पता नहीं चल पाता तो दूध इसमें मैं अब डाल रही हूँ और मैंने इस कटोरी में आधी कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा दूध ले रखा है और ये दूध मैं सब यूज़ करके मुझे अगर और ज़रूरत पड़ेगी तो मैं और भी इसमें डालूँगी। तो पहले मैं धीरे धीरे करके इसका बैटर तैयार करती हूँ। तो इस तरह इसमें दूध भी ऐसे मिक्स करना होता है और ये दूध मैं इसमें सारा डाल देती हूँ। अगर और ज़रूरत पड़ेगी तो मैं और इसमें दूध डालूँगी। मैं कम सामग्री ले रखी है, मैंने मैदा भी कम लिया हुआ है क्योंकि मैं केक जो है कम बना रही हूँ। आप इसी नाप से जितना केक बनाना चाहें उतना केक आप बना सकते हैं। तो इस तरह मैं इसे पहले मिक्स कर लेती हूँ, फिर आप लोगों को दिखाऊंगी कि बैटर मैंने किस तरह बनाया है। और जो दूध और दही मैंने ले रखा है वो बिल्कुल एकदम नॉर्मल टेम्परेचर का है, यानी कि रूम टेम्परेचर जो है आप उसी टेम्परेचर का लें और कोई सा भी दूध आप ले सकते हैं इसमें। दूध और दही, चाहे दही घर का जमा हो या फिर आप मार्केट से लाएं, कोई सा भी ले लें। तो इस तरह से मिला लेती हूँ। तो यहाँ पर बैटर मैंने ये तैयार कर दिया है, ये इस तरह बना हुआ है और इसमें लम्स ना आए इसलिए आप इसे बहुत ज़्यादा देर तक फेंटें और अच्छे से जब फेंट जाए, यानी इसमें गुठलियाँ ना दिखें, तो ये इस तरह तैयार है। और दूध इसमें एक कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा लगा था। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी बेकिंग पाउडर। ये मैंने एक चम्मच से थोड़ा सा कम लिया हुआ है, इसे भी मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। और दो चुटकी से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है मैंने यहाँ पर बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा मैंने कम लिया है और इसे भी मैं इसमें अच्छे से मिक्स कर देती हूँ, इसे मिला देती हूँ इस तरह। और इसमें मैं डालूँगी टूटी फ्रूटी, ये मैंने ले रखी है यहाँ पे थोड़ी सी। और इसमें मैं सूखा मैदा मिक्स कर लेती हूँ पहले, क्योंकि इनको इसी तरह अगर इसमें डाल देंगे तो ये इकट्ठे हो जाते हैं, इसलिए इसमें मैदा ऐड करना है। मिक्स कर दिया है और इनको मैं अब इसमें डाल देती हूँ। तो सारी चीज़ें मैं अब इन्हें हिला लेती हूँ, यानी कि मिक्स कर लेती हूँ। और ये टूटी फ्रूटी मैंने जो डाल की है ऑप्शनल है, अगर घर में ना हो तो ज़रूरी नहीं है कि इनको भी डालना है। अगर घर में है तो आप डाल सकते हैं, इनको देख के बच्चे खुश होते हैं। और ये कलरफुल यानी कि और कलर में भी हो, मेरे पास रेड कलर की हैं, अगर ग्रीन कलर, येलो कलर और कलर भी हैं तो और कलर सारे मिक्स करके भी आप डाल सकते हैं। कि सिंपल तरीके से भी हम इस तरह इंजॉय कर सकते हैं कोई भी चीज़ घर में। और अपने घर में जो चीज़ें हैं उस चीज़ से हम बना सकते हैं। तो मैं इसको एक फ्राई पैन में डालती हूँ और मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं कौन से फ्राई पैन में बना रही हूँ। जो हमारे घर में फ्राई पैन होता है इस तरह का, तो मैंने इसमें एक बटर पेपर नीचे चिपका दिया। पहले घी नीचे से ऑयल लगाया था, उसके ऊपर मैंने बटर पेपर काट के इस तरह इसके तले में फिट कर दिया है और फिर इस पर चारों तरफ ग्रीस कर लिया ऑयल से। अब मैं इसमें डाल देती हूँ ये वाला बैटर, जो मैंने ये बैटर तैयार कर रखा है, इसमें इसे डाल देती हूँ इस तरह। तो यहाँ पे मैंने पैन में इस बैटर को सारा डाल दिया है और इधर गैस में मैंने एक कढ़ाई रखी है। कढ़ाई को मैंने गरम कर दिया, यानी कि गैस ऑन है। ये कढ़ाई मेरी गरम हो चुकी है। और जो कढ़ाई है, आप कोई सी भी कढ़ाई ले सकते हैं। अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई है वो भी ले सकते हैं। जो भी कढ़ाई हो, थोड़े मोटे तले वाली हो, और जो ये फ्राई पैन है ये भी मोटे तले वाला हो। तो मैं अब इस फ्राई पैन को जिसमें मैंने बैटर डाला है उसे मैं इस कढ़ाई में डाल देती हूँ, क्योंकि मेरे पास लोहे की कढ़ाई भी है लेकिन वो थोड़ा सा उसमें पैन अच्छे से नहीं आ पा रहा था, तो मैंने इस कढ़ाई को यूज़ किया है। ये मैंने इसमें इसे रख दिया है और इसे मैंने अब कवर करना है, यानी कि इस पर ढक्कन लगाना है। तो एक प्लेट से मैं इसे ढक दूँगी, क्योंकि इस पैन का ढक्कन नहीं है। अब मैं इस प्लेट से इसे ढकूँगी और इस पर ऐसा प्लेट लगाना है जो कि एकदम इस पर फिट आ जाए, जिसमें से हवा लीक ना हो, वो वाला इसमें ढक्कन लगाना है। तो मैंने इसे यह ढक्कन लगा दिया है, इसमें बिल्कुल एकदम फिट बैठ रहा है ये वाला ढक्कन, कहीं से इसकी हवा लीक नहीं हो रही है। और एक मिनट तक मैं फुल फ्लेम रखूँगी, एक मिनट के बाद इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर कर दूँगी और थर्टी मिनट के तक इस पर लो फ्लेम पर इसे रहने दूँगी। और तीस मिनट के बाद मैं इसे देखूँगी कि यह किस तरह तक बन रहा है और कैसे बन रहा है। उसके बाद मैं इसे देखूँगी। तो एक मिनट के बाद गैस कम करनी है मेरे को। तो केक को बनते हुए 45 मिनट हो गए हैं, यानी कि पौना घंटा हो गया है। मैंने 30 मिनट में इसे चेक किया था, तो उस समय इसमें थोड़ा सा और बाकी था, तो फिर मैंने इसे 40 मिनट तक रखा। तो मैं अब इसका ढक्कन खोलती हूँ और आप लोगों को दिखाती हूँ किस तरह बना हुआ है। तो ये दिख तो अच्छा रहा है और अच्छे से फूल गया है। मैं एक चाकू की मदद से या फिर टूथपिक हो उसकी मदद से भी चेक कर सकते हैं, तो मैं चाकू की मदद से इसे चेक करती हूँ और देखती हूँ। तो हाँ, ये चाकू एकदम साफ निकला है, तो इसका मतलब ये केक जो है तैयार हो गया है। तो मैं इसे अब नीचे उतारती हूँ और फिर उसके बाद इसे एक प्लेट में पलटूँगी। तो पहले इसे नीचे निकाल लेती हूँ। तो इससे पहले चाकू से मैं इस तरह चारों तरफ चाकू से ऐसे कर लेती हूँ।
वैसे तो ये इसने पूरा बर्तन छोड़ दिया है, फिर मैं इस तरह एक बार चाकू घुमा लेती हूँ। और ये अभी गर्म भी है और थोड़ा मुझे डर भी लग रहा है, थोड़ा ठंडा होने देती तो सही था। तो मैंने इस केक को प्लेट में पलट दिया है और इसका बटर पेपर हटा दिया है और अब मैं इसे थोड़ा ठंडा होने दूँगी, उसके बाद इसे कट करूँगी, क्योंकि गरम-गरम ये कट नहीं करते इसे, तो ठंडा होने के बाद इसे कट करूँगी। तो अब यह केक ठंडा हो गया है, मैं इसे कट करती हूँ और देखती हूँ कि यह कितना अच्छा बन रखा है। तो इसे आराम से ऐसे कट करना है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और लग रहा है कि टेस्ट में भी अच्छा ही बना होगा। तो इस तरह मैं इस पीस को बाहर निकालती हूँ। ये देखो, ये लेयर वाला बन रखा है। देखो नीचे जो था, नीचे वाला हिस्सा ब्राउन हो रखा है और ये थोड़ा हल्का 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 ब्राउन इस तरह बना हुआ है। तो ये हमारा आज का केक है जो मैंने आसान तरीके से बनाया था। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना और अपने बच्चों के लिए इसे ज़रूर बनाना। ये बहुत अच्छा और बहुत सिंपल तरीका इसका बनाने का है। तो हम इस केक को एंजॉय करते हैं और आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी comment करना, लाइक करना। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। और ये केक आज उनके लिए है जिनका बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे टू you. और कल आती हुई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री राधे कृष्णा।